ओके, तो हमारा खाद्य उत्पादन में वृद्धि और कार्य नीतियाँ, ये हमारा चैप्टर चल रहा था और ये चैप्टर काफ़ी बड़ा है, ठीक है। तो इसके अंदर हमारा जो अगला टॉपिक है वो कुछ इस प्रकार से रहेगा कि आनुवंशिक किस्म के विकार के विकास के प्रमुख चरण क्या है। कि जो आनुवंशिक सॉरी जो आनुवंशिक किस्म के विकास, यानी आनुवंशिक किस्म आप तैयार कर रहे हो उसका विकास भी होना चाहिए, और उसका विकास होना चाहिए तो क्या चरण होने चाहिए आपके पास। तो पहला पॉइंट आ रहा है परिवर्तनशीलताओं का संग्रहण। सीधी सी बात नाम से ही पता चल रही है, अगर चेंजेज आ रहे हैं किसी किस्म में और चेंजेज ऐसे हैं कि वो अच्छे हैं तो संग्रहण कर लो उनका, तो उनका क्या कर लें, संग्रहित कर लें। अब कैसे करेंगे, उसके पूरे जन्मदरों को संग्रहित कर दो आप, यानी जीन वगैरह जो है उनको संग्रहित कर लें। और संग्रहित करने का मतलब हाथ में लेके तो चलना नहीं है आपको। अगर मान लो एक प्लांट है और उसके अंदर अच्छे गुण है तो इसका जीन संग्रहित करने का मतलब ये हुआ कि इसका जीन निकाल के किसी दूसरे में डाल दो तो संग्रहित रहेगा वो। फिर जब वो मरने लगे तो दूसरे में डाल दो। संग्रहित कर रहे हो आप, ऐसे कर रहे हो ना। अच्छा, बहुत सारे पादपों को जो उनकी आनुवंशिक परिवर्तनशीलताएं जो मिलती है वो उनकी जंगली जातियों से मिलती है। अब आप बोलोगे सर जंगली जातियां, देखो टेंथ क्लास में अगर आपको याद है तो आपने एक टॉपिक पढ़ा था, नाइन के चैप्टर में था कि गोभी की कई प्रजातियां जो जंगली प्रजाति से बनकर आई हैं। केल है, पत्ता गोभी है, ब्रोकली है, ठीक है। तो एक प्रजाति थी और उसमें रूपांतरण होता गया होता गया होता गया और आज कई डिफरेंट प्रजातियां निकल गई। तो जो पूर्वज है उसको आप कह रहे हो कि वो जंगली है, पूर्वज है उसको आप क्या कह रहे हो, तो जंगली प्रजातियों से ही आनुवंशिक परिवर्तन होते हुए आए हैं। हमारी अगर हम बात करें तो हम भी जंगली प्रजातियों से आनुवंशिक परिवर्तन लेके आए हैं। जैसे हम हमें हमारे पूर्वज किसे माना जाता है, आदि मानवों को। उनके पास इतनी क्वालिटी नहीं थी जितनी क्वालिटी आज हमारे पास है, है ना। तो उनकी चीज़ों का संग्रहण आज हमारे अंदर है। भाई अगर देखा जाए तो उनका डीएनए जो मर थोड़ी गया, उनका डीएनए आज भी हमारे अंदर जीवित है। क्लियर? तो ये टॉपिक आपको यही बता रहा है। आनुवंशिक परिवर्तनशीलताओं की किसी भी प्रजनन कार्यक्रम का मूलाधार है। बहुत सी सस्यों यानी जो फसल वगैरह की बात कर रहा है, पूर्ववर्ती का आनुवंशिक परिवर्तनशीलता उन्हें अपनी जंगली प्रजातियों से प्राप्त होती है। विभिन्न जंगली किस्मों, प्रजातियों, क्रस्ट या किस्म के लिए बोल रहा है, प्रजातियों के संबंधियों का संग्रहण, परीक्षण और उनके अभिलक्षणों का मूल्यांकन समष्टि में उपलब्ध प्राकृतिक जीन के प्रभावकारी समुपयोजन के लिए पूरक क्षेपित होता है। यानी लैंग्वेज थोड़ी टफ है, लेकिन आपको बात को ये समझ लेना है कि अगर आप इनकी बात कर रहे हो तो उनका संग्रहण करना, उनका परीक्षण करना, उनके लक्षणों का मूल्यांकन करना, ये आप कहाँ से देखते हुए आ रहे हो? आप एक एक स्टेप बाय स्टेप परिवर्तनशीलताओं के आधार पर देखते हुए आ रहे हो कि पहले जो पैदावार थी वो ऐसी थी, अब धीरे धीरे इनमें अपने आप ही चेंजेज आ रहा है, अपने आप ही चेंजेज आ रहा है, इनकी पैदावार अच्छी होती जा रही है या इनकी पैदावार बिगड़ती जा रही है, चेंजेज तो आ रहे हैं ना। तो क्यों ना हम अच्छे जो चेंजेज हैं उनको क्या कर लें, संग्रह कर लें। ठीक है। किसी फसल में पाए जाने वाले सभी जीनों के विविध अलील का समस्त संग्रहण उसका जननद्रव्य संग्रहण कहलाता है। ये बात आप याद रखना, किसी भी फसल में पाए जाने वाले सभी जीनों के विविध अलील, यानी जीन है उनके अलील, जैसे एक जीन है उसके तीन अलील है मान लो, अलीलों का समस्त संग्रहण उनके जननद्रव्य का संग्रहण होता है। एक्चुअल में आप किसी सेल के प्रोटोप्लाज्म को संग्रहित करते हो वो जननद्रव्य संग्रहण कहलाता है। समझ में आ गई बात? तो पहले पॉइंट में आपको ये बात कही जा रही है। अब है जनकों का मूल्यांकन। अगर आप ऐसा कर रहे हो, आपको नई प्रजाति बनानी है या फिर आपको संकरण करवाना है, तो आप उन जनकों का मूल्यांकन करेंगे या नहीं करेंगे? आप ऐसे ही लगा के हर किसी प्लांट से संकरण थोड़ी करवा देंगे। पता चला कि हमारी पैदावार ही सारी खराब हो गई है, फसल ही खराब हो गई है। तो क्यों ना ऐसे जनक लिए जाएं जो क्वालिटी में बहुत ही बेहतर हो। तो बहुत अच्छे जनक लोगे तो जो पैदावार आएगी वो भी बहुत अच्छी आएगी। जननद्रव्य मूल्यांकित किए जाते हैं। जननद्रव्य निकाल लिया, जैसे किसी भी सेल का जननद्रव्य निकाल लिया, ये सेल है, इसके अंदर ये केंद्रक है, इसके अंदर केंद्रक का द्रव्य, ये साइटोप्लाज्म, इन दोनों का संग्रहण करना जननद्रव्य हो गया, ताकि पादपों में उनके लक्षणों के वांछनीय संयोजन के साथ अभिनिर्धारित किया जा सके। यानी जननद्रव्य को आपने निकाला और पादपों में उनके वांछित संयोजन को आप पहुंचा रहे हो। वांछित संयोजन तो जान गए ना आप, वांछित संयोजन क्या, आपने जननद्रव्य निकाला और आपको पता लगा ये जननद्रव्य इस क्वालिटी का है, तो क्यों ना इसको हम अपनी इच्छा अनुसार किसी दूसरे प्लांट में ट्रांसफर कर दें। ठीक है। चयनित पादपों की बहुगुणित कर उनका, जैसे ही आपने ये किया फिर इन पादपों को आप बहुगुणित कर रहे हो, उनकी ज़्यादा से ज़्यादा क्या करवा रहे हो आप, ग्रोथ करवा रहे हैं, और करके फिर इनको संकरण में इस्तेमाल कर रहे हो ताकि ये पूरे देश के लिए काम आ सके, ऐसे नहीं कि किसी एक किसान के लिए काम आ सके। समझ में आ गई बात? नेक्स्ट अगर हम बात करें, चयनित जनकों के बीच संकरण जरूरी है। अगर जनक आपने जनक आपने ले लिए हैं, आपने एक अच्छा जनक लिया कि भैया मान लो एक जनक है, एक मटर का पादप है कि इसमें फलियां ज़्यादा लगती है, और एक मटर का पादप ऐसा है कि जिस जिसके अंदर मान लो दो, उसके अंदर भी क्वालिटी है, उसके अंदर क्वालिटी है कि वो कम पानी लेता है, तो आप उन दोनों का क्या करवा देते हो, प्रसंकरण। आपको कोई लैब में जाने की आवश्यकता नहीं है, आपने वहाँ से परागकण उठाए और उसके वर्तिकाग्र पर डाल दिए। अब ये जो बीज बने वो संकरित बीज कहलाएंगे। कैसे बीज कहलाएंगे? वांछित लक्षणों को बहुधा दो भिन्न पादपों से प्राप्त कर संयोजित किया जाता है। सही है क्या बात? वांछित लक्षणों को बहुधा दो भिन्न पादपों से प्राप्त कर संयोजित किया जाता है। उदाहरण के लिए एक जनक जिसमें उच्च प्रोटीन गुणवत्ता है और अन्य जनक जिसमें रोग निरोधक गुण है, दोनों के संयोजन की आवश्यकता है। जरूरी है, बहुत अच्छी बात हो जाएगी कि प्रोटीन भी मिल जाएगा और प्रतिरोधक क्षमता भी है। यह प्रसंकरण या प्रसंकरण या परपरागण होगा एक तरीके से। क्या हो गए? तथा संभव है कि दोनों जनक ऐसे संकर पैदा करें जिससे आनुवंशिक वांछित लक्षणों का संगम एक पौधे में हो सके। गलत है क्या बात? कि ताकि दोनों का संयोजन करवा के हम एक ऐसा पौधा प्राप्त करें कि दोनों के लक्षण उस पौधे के अंदर आ जाए। वांछित पौधे के परागकण लेकर, ये बोल रहा है वांछित पौधे के परागकण लेकर नर जनक के रूप में ले लो आप, नर जनक के रूप में आप क्या लोगे, परागकण, तथा उसे मादा पौधे के वर्तिकाग्र पर छिड़क दो, और जो नई किस्म आएगी वो क्या होगी, संकरित होगी। वैसे ये ये ऐसे बोल रहे हैं काफ़ी कठिन और अधिक समय लेने वाली प्रक्रिया है, तो देखो टाइम तो लगता ही है, संकरण वगैरह करवाते हैं तो टाइम भी लेना पड़ता है कि तीन महीने बाद में वो ग्रोथ करेगा, ठीक है। श्रेष्ठ पुनर्योगज का चयन तथा परीक्षण। अब ये ऐसे बोल रहा है कि आपने जो पुनर्योगज बनाया ना उसका भी चयन करो। पुनर्योगज मतलब आपने रिकम्बाइंड जो चीज बनाई है परासंकरण से, उस वो बहुत सारी बन गई, उसका भी चयन करो, ताकि बार बार चयन करने से आपको एक बेहतर क्वालिटी का प्लांट मिल सके। इसके अंतर्गत संकरों के संतति के बीच से पादप का चयन किया जाता है। संकरों यानी आपने क्या किया, नर यानी परागकण और वर्तिकाग्र पर छिड़क दिए, और जो पौधा वो संकर पौधा। अब इन संकर पौधों में से भी आप क्या करो, चयन करें जिनमें वांछित लक्षण संयोजित हो। प्रजनन उद्देश्य को प्राप्त करने में चयन की यह प्रक्रिया काफी महत्वपूर्ण है। यानी प्रजनन उद्देश्य यानी पादप प्रजनन के अंदर ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अब किसका चयन करो, संकरित फसलों का। बात आपको वापस से समझ में आ जानी चाहिए। आप पहले बोल रहे हो कि परिवर्तनशीलताओं का अध्ययन, फिर आप बोल रहे हो जनकों का अध्ययन, फिर आप बोल रहे हो परासंकरण करवाओ, फिर उनसे जो संतति आई वो कौन सी आई, संकरित, इसका वापस से चयन करो। समझ में आ गई बात? अतः संतति का वैज्ञानिक मूल्यांकन की आवश्यकता होती है। अब ये बोल रहा है कि इन संकरों से जो संतति प्राप्त हो रही है, ये जो संकर है जो संतति के रूप में प्राप्त हुई है, संकरों से संतति नहीं, ये जो संकर पादप हैं जो हमें संतति के रूप में प्राप्त हुई है, इनको मूल्यांकित करने का एक तरीका है, कौन सा? वैज्ञानिक तरीका अप्लाई करेंगे हम। कौन सा? हो सकता है इसकी कुछ चीज़ें हम लैब में भी डिस्कस कर सकते हैं कि इसमें प्रोटीन की मात्रा कितनी है, इसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कितनी है, इसमें आयरन कितना ज़्यादा बन रहा है, ये वैज्ञानिक विधियां भी हो सकती है। इस चरण के परिणाम स्वरूप ऐसे पादप उत्पन्न होते हैं जो दोनों जनकों में श्रेष्ठ होते हैं। कई पीढ़ियों तक स्वपरागण कराकर तब तक करते हैं जब तक कि समरूपता की अवस्था नहीं आ जाए, जिससे संतति में लक्षण विसंयोजित नहीं हो पाते। बात को समझना, यह ऐसे बोल रहा है कि कई पीढ़ियों तक स्वपरागण करवाएंगे। अब इनमें किन में? संकर में। किसमें? संकर में स्वपरागण करवाते जाएंगे। आप परपरागण मत करवाओ, आप अब स्वपरागण कई पीढ़ियों तक स्वपरागण कराएंगे जब तक कि समरूपता की अवस्था नहीं आ जाती, जब तक कि सारी चीजें समान नहीं बैठ जाए। और जैसे ही संतति में ये आ जाती हैं, जिससे संतति में विसंयोजित होने के कोई चांस नहीं रहते। अब हम नहीं कह सकते कि कोई नया लक्षण निकल सकता है। हमने सात पीढ़ियों तक देखा, सात पीढ़ियों तक वो का वो लक्षण आ रहा है, हर पीढ़ी में प्रोटीन की गुणवत्ता उतनी आ रही है। तो हम कह सकते हैं कि आप इनका चाहे बीस पीढ़ियों तक कराओ आप, इसमें प्रोटीन के अलावा कार्बोहाइड्रेट आपको नहीं मिलेगा। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई? क्लियर? ठीक। नेक्स्ट अगर हम बात करें नए नई किस्मों का परीक्षण, निर्मुक्त होना, व्यापारीकरण। नई किस्म जो बनी है उनका परीक्षण, उनका निर्मुक्त वहां से निकालना और निकाल कर उनके बीज जो है वो मार्केट में बेच देना ताकि व्यापारीकरण हो सके। नवचयनित वंशक्रम का उनके उत्पादन तथा अन्य गुणवत्ता वाली सस्य विशेषकों, रोग प्रतिरोधकता आदि गुणों के आधार पर मूल्यांकित किया जाता है। ये तो हमने कर लिया मूल्यांकित पौधों को अनुसंधान वाले खेतों में। ये अनुसंधान वाले खेत जो एग्रीकल्चर वाले होते हैं उनके पास खुद के खेत हैं जो उनमें अनुसंधान करते हैं। अनुसंधान वाले खेत पहले मार्केट में नहीं भेजेगा, पहले तो अपने खेत में लगाए गए, खेतों में जहाँ उन्हें आदर्श उर्वरक प्राप्त हो रहे हैं, उन्हें सिंचाई का पानी मिल रहा है, अन्य समुचित सस्य प्रबंध यानी फसली प्रबंध जो भी है वो उनको उपलब्ध हो रहा है, वहाँ पैदा किया जाता है तथा उसमें उपयुक्त गुणों का मूल्यांकन किया जाता है। अब ये बोल रहा है कि ऐसा बीज बनाने के लिए पहले इसका वैज्ञानिक तरीका हम और अप्लाई करेंगे, हम हमारे खेतों में इसको लगाएंगे, बाद में हम विपणन के लिए भेजेंगे। नई किस्मों का परीक्षण वाला ही है। अनुसंधानिक खेत में मूल्यांकन के बाद पौधों का परीक्षण देश भर में किसानों के खेत में होगा। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई? कई स्थानों पे कम से कम तीन ऋतुओं तक किया जाएगा। देखो बहुत लेवल बढ़ा रहा है, तब जाके आपको कोई बीज की क्वालिटी प्राप्त होती है। पैकेटों में जो बीज आते हैं ना, तब जाके आपको क्वालिटी के आधार पे दिया जा रहा है। अब ये बोल रहा है कि अब किसान को दिए जाएंगे और किसान तीन ऋतुओं तक इनको लगाएगा।
तीन एक ही फसल को कैसे
तीन ऋतु, हर बार जो ऋतु आ रही है उसमें वो लगाएगा, ठीक है। और लगाकर उसके आधार पर हम वो किसान डन कर देगा कि हमारी पैदावार में कोई दिक्कत नहीं आई, तो इसका विपणन स्टार्ट हो जाएगा, इसकी मार्केटिंग स्टार्ट हो जाएगी। समझ में आ गई बात? कई स्थानों पर कम से कम, वो एक स्थान पे नहीं लगाएगा किसान, जैसे उसके पास पांच खेत है वो पांचों खेतों में लगाएगा, तो हो सकता है यहाँ की जलवायु खराब है, उसकी जलवायु हर अलग अलग जलवायु में लगाने की कोशिश करेगा। इन स्थानों में सभी सस्य खंडों का निरूपण होना चाहिए। सस्य खंड कौन से हुए? जमीन के टुकड़े, जो फसल लगा रखी है आपने, लगी हुई फसल के खंड को आप क्या कहोगे? सस्य खंड। जहां सामान्यतः खेती होती है, उपरोक्त विधि से उत्पन्न सस्य की तुलना यानी फसल की तुलना सर्वोत्तम उपलब्ध स्थानीय सस्य ये किस्म के लिए चेक करने के बाद मूल्यांकित करना चाहिए। अब तो ये, अभी तो ये ऐसे बोल रहा है कि ये जो लग गई फसल, अब आप उसको लोकल फसल से कंपेयर करोगे और लोकल फसल में जितने जो गुण निकलेंगे नहीं निकलेंगे उस आधार पे आप विपणन करवाओगे। तो मेरे ख्याल से ये बात समझ में आ गई होगी आपको। तो बहुत अच्छा टॉपिक है, ठीक है। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। वैसे हमने यहाँ से बात की, सबसे पहले आप क्या करोगे? परिवर्तनशीलताओं का अध्ययन, उसके बाद में आप जनकों का मूल्यांकन, चाइनीज जनकों के बीच क्या करवाओगे? संकरण, श्रेष्ठ जो जनक, श्रेष्ठ पुनर्योग जो संतति बन गई है उसमें करवाओगे बार बार स्वपरागण, नई किस्मों का परीक्षण करोगे, निर्मुक्त करोगे, व्यापारीकरण। व्यापारीकरण करने के लिए पहले उसको अनुसंधानी खेत में लगाएगा, उसके बाद में किसानों को देगा, वो तीन ऋतुओं तक अलग अलग जगह पे लगाएगा, उसके बाद में उसकी तुलना की जाएगी और उसके बाद में उसका मार्केटिंग विपणन स्टार्ट हो जाएगा, उसके बाद में उसकी मार्केटिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो मेरे ख्याल से टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो रटना नहीं है, ये टॉपिक देख के आपको इसकी बात लिखनी है, नहीं तो ये याद नहीं होगा। अब मैं मैं इस मैं इस टॉपिक के लिए आपको बिल्कुल नहीं बोलूँगा कि ऐसी की ऐसी लैंग्वेज लिख के आओ, आप बिल्कुल मत लिखना। आप परिवर्तनशीलताओं के संग्रहण की बात समझो और अपने अनुसार लिख के आओ। ये थोड़ा सा डाटा है, आंकड़ा है जो आपको रटना पड़ेगा, समझने की बात हो गई है, रटना पड़ेगा आपको। भारतीय संकर फसलें बिल्कुल रटने वाली बात है, तो थोड़ा सा ध्यान दें। भारतीय संकर फसलों में हम, क्योंकि हम भारत देश के निवासी हैं, तो हमें ऑस्ट्रेलिया की संकर फसलों से कोई लेना देना नहीं है, हमें जर्मनी की नहीं है, हमें जापान से कोई लेना देना नहीं है, हम तो भारत की याद रख लेंगे, वही काफ़ी है। भारत एक कृषि प्रधान देश है, है कि नहीं है? हमारा जो जीडीपी है वो 33% हमें किससे प्राप्त होता है? कृषि से। हमारी हाँ अपनी आय जो भारत देश की जो आय की जो बढ़ोतरी है ना, उसमें 33% किसानों का योगदान रहता है, ऐसे मान लो आप। भारत की स्वतंत्रता के पश्चात मुख्य चुनौती यह थी कि बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए पर्याप्त आहार उपलब्ध करवाना। जनसंख्या आज़ादी के बाद जनसंख्या बढ़ना स्टार्ट हो गई थी, तो मुख्य समस्या यह थी कि जो आहार है वो सबको परिपूर्ण रूप से मिल जाए। 1960 के मध्य गेहूं तथा धान की बहुत सी उच्च उत्पादन वाली किस्मों का विकास पादप प्रजनन तकनीकों के प्रयोग से किया गया। ये बोल रहा है कि 1960 के मध्य से गेहूं और धान की बहुत सारी ऐसी फसलें बनाई जो संकरित थी और पादप प्रजनन विधि से उनको तैयार किया गया ताकि अधिक से अधिक प्रोडक्शन हो। ठीक है, 1960 से 2000 तक के वर्षों के दौरान गेहूं का उत्पादन 11 मिलियन टन से बढ़कर कितना हो गया था? 75 मिलियन टन तक हो गया था। जबकि धान का उत्पादन 35 मिलियन टन से बढ़कर 89.5 मिलियन टन तक पहुंच गया था। इसका कारण गेहूं तथा धान की अर्धवामन किस्में, ये अर्धवामन किस्में तैयार की हुई है पादप प्रजनन विधि से। तो जो इतनी मेहनत कर रहा है, जो रिसर्च कर रहा है, वो अपना नाम भी नहीं दे सकता है क्या उसको? दे सकता है ना। तो अर्धवामन किस्मों का विकास होना है। मैक्सिको स्थित international centre for for wheat and maize, international centre for गेहूं और मक्का, किस किस के लिए? गेहूं और मक्का में इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नॉर्मन ई बोरलॉग ने यहाँ पर क्या किया था? नॉर्मन नाम ई बोरलॉग ने गेहूं की अर्धवामन किस्म तैयार की थी। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें गेहूं तथा धान के ऊपर हम बात करें, यही यह उसी का परिणाम है कि उन्नीस सौ तिरसठ में उच्च उत्पादन तथा रोग प्रतिरोधक किस्मों की वंश की रेखाएं जैसे सोनालिका, कल्याण सोना, याद करना पड़ेगा, आप किस्मों के नाम याद रखें। हाँ, सोनालिका, कल्याण सोना का विकास भारत के अंदर हुआ था। कौन कौन सी? सोनालिका और कल्याण सोना का विकास कर उन्हें भारतवर्ष की गेहूं पैदा करने वाले क्षेत्रों में प्रयोग किया गया था। अर्धवामन धान की किस्मों को आईआरबी, याद रखना धान की कौन सी किस्म है? आईआरबी इंटरनेशनल, एक तो आईआरबी है और कौन से इंस्टीट्यूट की बात कर रहा है? International rice research institute, international rice research institute Philippines में पैदा किए गए थे। ये भारत का नहीं है भाई, फिलीपींस में पैदा। थाईचोंग नेटिव वन ताइवान से है, ये ताइवान, ताइवान देश नहीं है क्या, वहां से, ठीक है। और मैक्सिको से क्या है, वो फिलीपींस से कौन सा है? आईआरबी। और ताइवान से कौन सा है? थाईचुंग नेटिव। ये ये उन लोगों के नाम ऐसे ही होते हैं तो वो ऐसे ही देते हैं, थाईचुंग नेटिव। गन्ना से सेकेरम बर्बरी, ये बारबरी नहीं है, बर्बरी याद रखना, मूलतः उत्तरी भारत में पैदा, बिल्कुल याद रखना अब आपको, भारत का आ गया। सेकेरम बर्बरी कहाँ की फसल है? उत्तरी भारत की, परंतु इसका शर्करा अंश तथा उत्पादन क्षमता बहुत कम है, कम थी क्या?
संक्रांत और उत्पादन।
हाँ, लेकिन दक्षिणी भारत में पैदा होने वाला उष्णकटिबंधीय गन्ना सेकेरम ऑफ सिनेरम का तना मोटा तथा इसमें शर्करा अंश अधिक पाया जाता है, तो क्यों ना हम क्या करवा दें इनका संकरण। परंतु यह उत्तरी भारत में ठीक से नहीं पनप पाया। इन किस्मों को सफलतापूर्वक संकरित कराया गया ताकि उच्च उत्पादन के लिए वांछित गुण जैसे मोटा तना तथा उच्च शर्करा वाले पौधे प्राप्त किए जा सके। याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में पूछ सकते हैं कि भारत ने गन्ने की संकरित फसल कहाँ से तैयार की थी। तो एक तो आपको देना है उत्तरी, है ना, एक तो उत्तरी भारत में और एक दक्षिणी भारत में। आप क्या बताओगे कि उत्तरी भारत में जो गन्ना पैदा हो रहा है उसका तना पतला और शर्करा कम थी, और दक्षिणी भारत में जो गन्ना पैदा हो रहा था वो मोटा और शर्करा ज्यादा, लेकिन वहां पे वो ग्रोथ नहीं कर रहा था, जलवायु ठीक नहीं थी। दक्षिण भारत में सही है, दक्षिण भारत में। तो क्यों ना उन दोनों को हमने मिलाकर एक नया शर्करा, नया गन्ना तैयार कर लिया गया जिसमें तना मोटा तथा शर्करा भी उच्च थी। क्लियर आई बात समझ में? नेक्स्ट टाइम हम बात करते हैं ज्वार। ज्वार पे भी दे रखा है, भारत में संकर मक्का, ज्वार तथा बाजरा सफलतापूर्वक विकास किया जा चुका है। ये तो आप नाम सुनते रहते हो ना, संकर बाजरा। तो संकर बाजरा एक किस्म का नहीं होता, बहुत सारी किस्मों का होता है, ठीक है। जल अभाव के प्रतिरोधी उच्च उत्पादन वाली किस्में हैं। अच्छा, संकर ये जो भारत के अंदर जो मक्का, ज्वार, बाजरा है, ये किसके लिए बनाई गई है प्रतिरोधी? जल के अभाव, यानी कम जल में भी वो ग्रोथ कर सकती है। उनका विकास संकर प्रजनन के परिणाम स्वरूप हुआ। संकर प्रजनन अभी आपको सिखाया कैसे करते हैं, ठीक है। उत्तक संवर्धन नई टेक्निक आ गई, बिल्कुल इंपॉर्टेंट, और एक प्रश्न पक्का आएगा इस बार इसमें से। उत्तक संवर्धन अच्छे से ध्यान से पढ़ेंगे आप, उत्तक संवर्धन क्या होता है। अच्छा, पहली बात तो ये है कि उत्तक संवर्धन क्यों जरूरी है। पहली बात तो ये है कि उत्तक संवर्धन क्यों जरूरी है। देखो, बहुत सारे ऐसे प्लांट है, बहुत सारी ऐसी किस्में हैं जिनमें बीज उत्पन्न करने की क्षमता कम है। तो अगर उनमें बीज उत्पन्न करने की क्षमता कम होती गई, होती गई, होती गई, मान लो कोई जड़ी बूटी है, वो कैंसर का उपचार करती है, लेकिन जिस पादप से जो प्राप्त हो रही है वहां पे उस पादप में बीज उत्पन्न करने की क्षमता ही नहीं है। तो पता चला कि यहाँ पे सौ पेड़ लगे हुए हैं, सौ के बाद में अगला कोई पेड़ ही नहीं आएगा। तो क्यों ना उसकी कोशिका को वहां से उठा लें और लेब में ले जाएं, उसकी कोशिका को ही ग्रोथ करवा के प्लांट बना दे। समझ में आ रही है बात? यानी उसकी कोशिका हमने ली, उसकी कोशिका को लेब में गए, और जो कंडीशन उस पौधे को बाह्य वातावरण में प्राप्त हो रही है, ध्यान से सुनना, जो कंडीशन उस पौधे को बाह्य वातावरण में प्राप्त हो रही है वो सारी कंडीशन हम अवेलेबल करवा देते हैं लैब के अंदर उस कोशिका को। तो कैन यू इमेजिन कि वो कोशिका ग्रो करेगी कि नहीं करेगी? करेगी भाई, उसके पास ऑप्शन क्या है? जब उसको जीवित रहने के लिए सब कुछ दे दिया गया है तो वो उसमें ही ग्रो कर जाएगी। तो जैसे जैसे वो ग्रोथ करती गई, होती गई, होती गई, तो जितनी बड़ी होगी तो उसे प्ररोह और जड़ नहीं निकाल सकते क्या? वो निकाल सकते हैं। जैसे ही छोटा पादप तैयार हो उसको खेत में अप्लाई कर देंगे, खेत में उगा दो बस। तो उत्तक संवर्धन बड़ी काम की चीज़ है। समझ में आई? बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट मान लो किसी बंदे का बनता है तो मेरी तरफ से उसको ये एडवाइस है कि भाई आप एग्रीकल्चर क्षेत्र में जाओगे तो आपको उत्तक संवर्धन करना ही पड़ेगा, आपको अपने हाथों से उत्तक संवर्धन करवाना पड़ेगा, ठीक है। ये बोल रहा जब परंपरागत पादप प्रजनन तकनीकों से विश्व खाद्य समस्या का समाधान नहीं हुआ, परंपरागत ही लगा रहे थे, परंपरागत ही है। कौन सी? परागकण उठाए, वर्तिकाग्र पर डाल दिए। भाई आपको कौन से रसायन छिड़कने पड़े, आपको कोई स्पेशल लैब के अंदर ये काम करना पड़ा, तो ये तो परंपरागत हो गया। ये तो मेंडल ने आपको एटीन सेंचुरी में ही सिखा दिया था। कौन सी शताब्दी में सिखा दिया था? अठारहवीं शताब्दी में ही सिखा दिया था। तो अगर उसी तरीके से चलते रहे तो हो सकता है तरीका तो ठीक था उसका, लेकिन ये भारतवर्ष के अंदर जो जनसंख्या कंट्रोल होने वाली नहीं है, क्योंकि भारतवर्ष के अंदर एक सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर लोग पढ़े लिखे अज्ञानी बन रहे हैं, जिनको सब कुछ समझ में आ रहा है, फिर भी और पॉपुलेशन का हिसाब किताब बिगड़ रहा है। चाहे उनको इंसेंटिव दिया जाए, चाहे उनको, ये आपके चैप्टर है ना, आपने पढ़ा नहीं क्या चार का चैप्टर, चाहे इंसेंटिव दिया जाए, चाहे उनको गर्भ निरोधक युक्तियों के बारे में समझाया जाए, चाहे उनको किसी भी चीज़ के बारे में समझाया जाए, फिर भी थोड़ी बहुत रोक हो सकती है। लेकिन जो जैसे जापान को देखो, छोटा सा देश है, कितना विकसित देश है, और इंडिया जो है विकासशील देश में ही गिनता गिना हुआ जा रहा है और विकासशील देश में ही गिनेगा, विकसित की कैटेगरी में आया ही नहीं। और छोटा सा देश है वो विकसित देश है। समझ में आ रही है बात? जैसे अभी आपने रिसेंटली आपने देखा जो वैक्सीन थी कोरोना की, सबसे बाद में बनी इंडिया की, जबकि और देशों ने कब की वैक्सीन बना बना उन्होंने डोज लगाना स्टार्ट।
सबसे फ़ायदेमंद थी, फ़ायदेमंद थी।
हाँ चलो इंडिया वाला, हाँ चाहे लोग मरे जब तक, ओहो चलो आगे देखिए। तो समाधान नहीं हुआ तो उत्तक संवर्धन तकनीक का विकास हुआ। क्या होता है उत्तक संवर्धन की डेफिनेशन आप जरूर याद रखो। नियंत्रित निर्जम, ये निर्जम कर लेना, नियंत्रित निर्जम परिस्थितियों में कृतोत्तक का पोषक माध्यम में पात्रे संवर्धन उत्तक संवर्धन कहलाता है। कुछ समझ में नहीं आया आपको, वापस से देखो। नियंत्रित कंट्रोल वाली सिचुएशन हो, जैसे आपने नियंत्रित, आपने कोई सेल डाली और आपने उसका पीएच बढ़ा दिया बहुत ज्यादा, और उस पीएच में तो वो सेल ही मर गई, तो आपको क्या करना है वहां पे, नियंत्रित निर्जम ऐसी परिस्थितियां बनाए कि वहां पर कोई बैक्टीरिया वायरस कुछ भी नहीं आ सके, कोई कीटाणु नहीं। तो पता चला आपने सेल ग्रोथ करवाई, उसके अंदर ग्रोथ कोई और ही आ गई, स्लाइड बना के देखा तो ग्रोथ कोई और ही आ गई। कर्तोत्तक, कर्तोत्तक का मतलब मैं बताऊं, आप जिस पौधे का वह अंश जिसके अंदर कोशिका बनाने की क्षमता ज्यादा है, वो टुकड़ा आप ले रहे हो उसको कर्तोतक कहोगे आप। क्या कहोगे? कर्तोतक का पोषक माध्यम में आपको वो सारे पोषक माध्यम भी देने पड़ेंगे जो उसको चाहिए। पात्रे संवर्धन, यानी एक पात्र में डालो आप उसको और उसके अंदर वो सारे पोषक तत्व डाल दो जो उसको चाहिए, उत्तक संवर्धन कहलाता है। राइट, आई बात समझ में? नियंत्रित एवं निर्जम परिस्थितियों में कर्तोतक का पोषक माध्यम के अंदर पात्रे संवर्धन करवाना उत्तक संवर्धन कहलाता है। नोट करिए इस बात को बिना देखे। क्लियर? क्या लिखोगे? नियंत्रित तथा, बोलो आगे, निर्जम परिस्थितियों में, वेरी गुड,
में।
कर्तोतक का पोषक माध्यम में पात्रे संवर्धन करवाना ही क्या कहलाएगा? उत्तक संवर्धन। क्या कहलाएगा? समझ में आ गई बात? नेक्स्ट टॉपिक देखिए, उत्तक संवर्धन में कर्तोतक के रूप में किसी पादप की कोई कोशिका ले सकते हो आप, या उसका उत्तक ले सकते हो, या कोई अंग ले सकते हो। याद करें इस बात को और सामने देखें, उत्तक संवर्धन में कर्तोतक के रूप में आप क्या लोगे? या तो उसकी कोई कोशिका या उत्तक या कोई अंग ले सकते हो आप। क्लियर? उत्तक संवर्धन के अंदर ही हम बात कर रहे हैं। सजीव की प्रत्येक कोशिका में उस जीव के सभी लक्षणों को उत्पन्न करने की क्षमता होती है, ये बात डेफिनेट है। सजीव की प्रत्येक कोशिका में उस जीव के सभी लक्षणों को उत्पन्न करने की क्षमता होती है। बोले सर डेफिनेट नहीं है ये बात, तो मैं आपको आपके ऊपर ही उदाहरण दे देता हूं। आपकी पहली कोशिका है जाइगोट, उससे पूरा ह्यूमन बॉडी बन गई, तंत्रिका तंत्र बन गया, नर्वस सिस्टम, वो ग्लैंड्स बन गई, सब कुछ उसी से तो बना है। तो आप मानते हो इस चीज को, एक कोशिका में इतनी ताकत होती है कि वो पूरे जीव को बना सके? बिल्कुल सही बात है। जैसे स्टेम कोशिका, स्टेम कोशिका अस्थि मज्जा की कोशिकाएं, वैसे प्लांट की वो कोशिका जिसमें पूरे प्लांट को बनाने की क्षमता होती है उसको कहा जाता है टोटीपोटेंसी। क्या कहा जाता है? टोटीपोटेंसी। उत्तक, इसे पूर्ण शक्तता कहा जाता है, कहते हैं इंग्लिश में आप क्या याद रखोगे? टोटीपोटेंसी। क्या?
तो अब मेरे को बताओ, उत्तक संवर्धन के लिए क्या किसी कोशिका को नियंत्रित और निर्जम परिस्थितियों में डाल के रखें तो बन जाएगा? बिल्कुल बन जाएगा, क्योंकि सर उसके अंदर क्या है, टोटीपोटेंसी। बस ये पहचान होनी चाहिए टोटीपोटेंसी कौन सी सेल में है। आप छाल की सेल लेके आ रहे हो छाल में, तो यार आपको पता है परमानेंट टिश्यू आ गए, टोटीपोटेंसी वहां तक खत्म हो जाती है। आप विभज्योतक उत्तक की लेके आओ, कौन सी उत्तक की? सूक्ष्म प्रवर्धन द्वारा, अच्छा उत्तक संवर्धन द्वारा अनेक पादपों को उत्पन्न करने की विधि को आप क्या कहते हो? सूक्ष्म प्रवर्धन। सूक्ष्म प्रवर्धन द्वारा कम समय में अधिक से अधिक पादप बनाए जा सकते हैं। सूक्ष्म प्रवर्धन द्वारा बनाया गया पादप अपने मूल पादप के समान ही होता है, कोई चेंज नहीं होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे उत्तक संवर्धन के अंदर ही जिससे कि कर्तोतक प्राप्त कर इन्हें बनाया जाता है, इसे सोमाक्लोन कहा जाता है। सोमाक्लोन किसे कहते हैं? आपने कर्तोतक निकाला, टोटीपोटेंसी ढूंढी आपने, कर्तोतक निकाला, कर्तोतक से आपने जिससे कर्तोतक प्राप्त करके इन्हें बनाया जाता है, किसको? प्लांट को। किसको? प्लांट को। तो इस चीज को आप क्या कहोगे? सोमाक्लोन। क्या कहोगे? उद्देश्य क्या है इसके? रोग रहित पादप उत्पन्न करना। बिल्कुल कर सकते हो आप रोग रहित पादप। क्यों? क्योंकि मान लो पता चला एक पादप है जिसमें रोगग्रस्त है वो, और वो मरने वाला है, और उस पादप का कोई बीज भी नहीं है, तो पूरी प्लांट के अंदर कोई तो ऐसी जगह रहेगी, कोई तो ऐसी टोटीपोटेंसी मिल सकती है जो एकदम सेफ हो। उस टोटीपोटेंसी को लाके वो डाल देंगे किसके अंदर? किसके अंदर? पात्र संवर्धन में। किसमें? पादपों की संख्या में वृद्धि करना कर सकते हैं ना। दूरस्थ संकरण करना, दूरस्थ संकरण भी कर सकते हैं इससे। दूरस्थ संकरण मतलब बहुत दूर का है, जैसे कोई मान लो जापान का प्लांट है और वो वहां से यहां लाकर टोटीपोटेंसी से उसे बना लिया, अब उसे संकरण करवा करवा के करवा करवा के पैदे, पादप पैदा करा कर लिए। अगुणित पादप बनाना, द्विगुणित पादप ही नहीं अगुणित पादप भी। तो इसके लिए क्या करेंगे, जो टोटीपोटेंसी ली जाती है वो ऐसी जगह से ली जाती है जहां पर अगुणित कोशिकाएं हो, जैसे मान लो परागकण की कोशिकाएं अगुणित होती हैं। त्रिगुणित पादप बनाना, जैसे भ्रूणपोष की कोशिका निकाल ली उसने, तो बनने वाला पादप कैसा बनेगा? वेरी गुड। उत्तक संवर्धन विधि के चरण, संवर्धन पात्रों की धुलाई व रखरखाव, ये लेब का काम है। संवर्धन माध्यम बनाना, वो मीडियम बनाना, कर्तोतक प्राप्त करना, कर्तोतक को माध्यम पर स्थानांतरित करना और माध्यम का प्रेक्षण करना। क्लियर?